हेलो दोस्तों, मैं हूं सादिक और आप देख रहे हैं online acting Guru. आज NSD को लेकर कुछ सवाल हमारे पास आए हैं, उनका हम जवाब देने जा रहे हैं, जिसमें बहुत सारे अजीबो-गरीब सवाल भी थे और बहुत ही नॉलेज वाले सवाल जो लोगों ने पूछे हैं उसकी भी जानकारी हमने दी है। इस वीडियो को पूरा देखिए, आपके ज़रूर काम में आएगी। NSD को लेकर एक वीडियो बनाया था जिसमें बहुत सारे लोगों ने अपने अपने सवाल किए हैं। आज मैंने सोचा उन सवालों के जवाब आप तक पहुंचा दूं। तो सबसे पहला सवाल है, NSD select होने के बाद हॉस्टल में रहना पड़ता है या NSD से रोज़ घर आना जाना पड़ता है? भाई, जब आप NSD के अंदर आपका सिलेक्शन हो जाएगा और जब आपको वहाँ दाखिला यानी कि एडमिशन हो जाएगा, तब वो लोग आपके रहने की खुद ही व्यवस्था करेंगे। वहाँ एक हॉस्टल है जहाँ पर आपको रूम मिलेगा। रूम में चाहे वो 2 लोग रखें या 4 लोग रखें, ग्रुप में रखें, आपको वहाँ रहने की व्यवस्था मिलेगी। और आपको रोज़ आने जाने की दिक्कत नहीं है। आपको सिर्फ अपने हॉस्टल वाले रूम से अपने NSD class में जाना है, स्कूल में जाना है और थिएटर की पढ़ाई करना है। थिएटर से जुड़े हुए सवाल जवाबों के सिलसिले में एक सवाल ये आया कि NSD के फॉर्म कब भरे जाते हैं। तो उसका जवाब यह है कि मार्च अप्रैल में इसके फॉर्म भरे जाते हैं। National School of drama की वेबसाइट है जिस पे आप गूगल पे जाकर सर्च कर सकते हैं, वहाँ आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अगला सवाल किसी ने किया है कि सर मैं कोलकाता में रहता हूँ, थिएटर ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो अगर आप कोलकाता में रहते हैं तो वो तो बहुत बड़ा शहर है, वहाँ पर आप कोशिश करिए, पहले गूगल पे सर्च करिए कहाँ कहाँ थिएटर होता है। जहाँ अच्छा थिएटर होता हो वहाँ जाइए, वहाँ के प्ले देखिए और वहाँ लोगों से मिलिए। जब आप वहाँ लोगों से मिलेंगे तब थिएटर के लोगों की मुलाकात ऐसे ही होती है। जब आप वहाँ मिलेंगे तो वहाँ पर आपको कोई ना कोई अच्छा और बेहतर रास्ता मिलेगा, वहीं से आप थिएटर ज्वाइन कर सकते हैं। किसी सज्जन ने ये सवाल पूछा है हमारी वीडियो पे कि मैं थिएटर कहाँ से सीखूँ, मैं दिल्ली में रहता हूँ। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो थिएटर आप मंडी हाउस जा सकते हैं, वहाँ काफ़ी सारे थिएटर ग्रुप हैं जहाँ पर आप लोगों से मिल सकते हैं, अपने कॉन्टैक्ट बना सकते हैं। NSD के बहुत सारे प्ले होते हैं, श्री राम सेंटर में बहुत सारे प्ले होते हैं जो दिल्ली मंडी हाउस में स्थित है, वहाँ जाके आप बहुत सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। दिल्ली के अगर आप हैं तो आपको थिएटर से मुतालिक कोई भी परेशानी दिल्ली में नहीं आएगी। अगला सवाल किसी ने किया है कि अनपढ़ आदमी एडमिशन NSD में ले सकता है? ये सवाल आपने पूछा, अच्छी बात है और लोगों के भी काम में आएगा। देखिए, बिना पढ़े लिखे व्यक्ति के लिए NSD में कोई जगह नहीं है। ये थोड़ा सा कड़वा है, मगर आपको पढ़ना चाहिए। अगर आपकी पढ़ाई छूट गई है तो आप अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए और अपनी पढ़ाई मुकम्मल कीजिए। उसके बाद NSD की तैयारी करें इसी दौरान, और आप NSD में एडमिशन ले सकते हैं। मगर NSD का बाकायदा एग्ज़ाम होता है और एग्ज़ाम की पूरी तैयारी होती है। तैयारी होने के बाद ये कुछ नहीं पता कि आपका एडमिशन होगा या नहीं होगा। अगर आपने मेहनत करी होगी तो आपका एडमिशन ज़रूर होगा। इसलिए मेरा कहना यह है कि अगर आपकी पढ़ाई छूट गई है तो आप पढ़ाई करिए और वहाँ पर कम से कम ग्रेजुएट व्यक्ति ही दाखिला ले सकता है। दूसरा सवाल सुनील पाल ने भेजा है। उनका कहना है कि NSD का NSD exam का PDF paper चाहिए, वो कैसे मिलेगा? NSD exam का कोई PDF paper नहीं होता है सुनील पाल जी। आपको कुछ थिएटर की किताबें पढ़ना पड़ेंगी या फिर कुछ अच्छे प्ले करना पड़ेंगे। देखिए, NSD का एग्ज़ाम कोई इतना आसान काम नहीं है कि आपने थोड़ा बहुत पढ़ा या आप जाके फॉर्म भरा और आपका एडमिशन हो गया। इसकी तैयारी सालों से लोग करते हैं और तब जाके उनका सिलेक्शन होता है। थिएटर की कुछ बुक्स आपको दिल्ली में मिल जाएंगी। National School of drama, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय का जो पुस्तकालय है वहाँ पर एक शॉप है, वहाँ से आप किताबें खरीद सकते हैं। Hindi रंगमंच के विषय में या समकालीन Hindi नाटकों के बारे में, और उसमें काफ़ी सारे नाटकों के विषय में जानकारी होती है। मेन चीज़ यह है कि थिएटर की जानकारी आपको काफ़ी होना चाहिए। कौन से राइटर हैं, किन्होंने कौन कौन से प्ले लिखे हैं, कौन से अच्छे बेस्ट डायरेक्टर हैं, उनके बारे में नॉलेज आपको होना चाहिए, क्योंकि इसी तरीके के सवाल NSD के एग्ज़ाम में आते हैं। अगला सवाल किसी का है कि सर डिप्लोमा बेस्ड एडमिशन मिल सकता है, मैंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग का डिप्लोमा किया है। जाहिर सी बात है आपने बीटेक किया होगा, वो 4 साल का होगा। बिल्कुल आपका ये जो डिप्लोमा है वो काम आएगा, क्योंकि आपने एक तरीके से ग्रेजुएशन की पढ़ाई की है और NSD में किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है।